जम्मू कश्मीर के अंदर या हम यूं कहें भारत के अंदर कुछ ऐसी समस्याएं उत्पन्न हो गई हैं जिसे जब हम सुनते हैं या देखते हैं, हमें लगता है कि ये समाज में लोग क्या कर रहे हैं। शादी का झांसा देकर लड़कियों को हवस का शिकार बनाना, ये ऐसा लगता है जैसे फैशन हो गया है। और जब ये कंप्लेन पुलिस स्टेशन में पुलिस के अधिकारियों के पास जाती है तो पुलिस वालों का कार्य करने का तरीका अगर आप देखेंगे तो ऐसा लगता है ये लोग भी हवस के भेड़िए ही हैं। इन लोगों को कोई लाज शर्म नहीं है। कंप्लेन लेने के बजाय उल्टा पीड़िता को ही ये लोग हैरास करने लगते हैं, उसे घुमाने लगते हैं। कभी कहते हैं आप कोर्ट जाओ, कभी कहते हैं ये वाली डॉक्यूमेंट ले आओ, कभी कुछ कहते हैं, कभी कहते हैं हम बीमार हो गए हैं, कभी ना जाने क्या क्या। ऐसे में जो लड़कियां हैं वो जस्टिस मांगने के लिए कहाँ जाएं? एक ऐसा ही मामला मैं आपको सुनाने जा रहा हूं। जो विक्टिम हैं वो हमारे साथ हैं और इसमें इस लड़की के साथ एक Army का जवान शादी का झांसा देकर उसका शोषण करता रहा कई साल। एक पहले भी हमने आपको खबर बताई थी और वो मामला जानीपुर का था। उसमें भी एक Army का जवान था जो इसी तरह से लड़की के साथ उसका शोषण करता रहा और बाद में शादी करने की बात आई तो वहां पर मुकर गए और किसी और लड़की से शादी कर रहे थे। और कंप्लेन जब दी गई तो वहां पर जाकर इन्होंने, उस लड़के ने वहां पर जाकर ये कहा कि हम कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं, मैं इसके साथ ही शादी करूंगा। लिखित में ये किया कि मैं इसी के साथ शादी करूंगा, लेकिन वो नोटरी टेस्टेड था, इसलिए जब, क्योंकि ये लोग काफ़ी शातिर होते हैं और इसमें पुलिस भी गाइड करती है, कई बार तो ऐसे भी आरोप लगते हैं पुलिस पैसा खाती है और पुलिस गाइड करती है फिर पैसा खा के कि आपको कैसे कैसे यहाँ से निकलना है। तो नोटरी से अटेस्टेड करवाकर लड़की को मूर्ख बनाया, 5-6 महीने के बाद पता चलता है ये तो शादी कर गए और फिर वो बात भी हमारे पास पहुंची थी। और इसी तरह का मामला, और ये मामला भी जानीपुर का ही है, जो विक्टिम है वो हमारे साथ है, अपनी दास्तां जो है जो है ये स्वयं बताएंगी। अच्छा, मैं शुरुआत से आपकी कहानी जानना चाह रहा हूँ, लोग भी जानना चाह रहे हैं कि ये जो समस्या है, ये जो इस रिलेशन की शुरुआत किस तरह से हुई, कहाँ से ये लड़का आपको मिला?
2019 एंडिंग में मतलब एक मैट्रिमोनी साइट जीवनसाथी.com, जहाँ पे मतलब इस लड़के, मैंने आईडी तो बनाई थी बट मतलब इस लड़के ने मुझे वहाँ से फॉलो किया था, तो मैंने भी देन इसको ऐड कर लिया। उसके बाद इसने वहाँ से नंबर वगैरह निकाला और मुझे कॉल करने लगा, मैसेज करने लगा। तो मैंने बोला आप क्यों कॉल कर रहे हो? तो इन्होंने बोला कि मैं शर्मा हूँ, मैं तुमसे शादी कर लूँगा। तो मतलब ऐसे रिलेशन पहले एक गुड फ्रेंड्स बने, फिर उसके बाद मतलब रिलेशन में आया।
मतलब आप पहले मैट्रिमोनियल साइट पर गए, वहाँ जाकर आपने एक आईडी बनाकर लॉगिन किया और फिर इसके बाद आपने प्रोफ़ाइल चेक किया पहले, उसमें ये लड़का मिला आपको, ये Army का जवान, इसने भी अपनी प्रोफ़ाइल बना रखी थी, इसको लड़कियों की कमी थी?
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। मुझे नहीं पता बट इसने मुझे हाँ, इन्होंने बोला कि मैं आपसे मतलब शा, शादी कर लूँगा।
अच्छा ये आपको वहाँ मिला। अच्छा फिर? क्लिक किसने किया था पहले आपने कि उसने किया था?
मैंने क्लिक किया था बट फॉलो इन्होंने किया था मुझे। वहाँ पे।
अच्छा आपने क्लिक करके प्रोफ़ाइल वगैरह चेक की लेकिन उन्होंने फिर फॉलो करना आपको शुरू किया।
हाँ, हाँ। फिर उनके बाद उसके बाद मैंने इनको बोला कि मैं अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग नहीं चलती हूँ, तो अगर आपने शादी करनी है तो आप मेरी फैमिली से बात करो। इन्होंने मेरी फैमिली से भी बात की, मेरी मम्मी-पापा से कि मैं इससे शादी करूँगा, मुझे कहीं मतलब रिलेटिव्स के घर में नहीं जाने देना, कहीं भी नहीं जाने देना, टॉर्चर करना।
ये बात को कौन से ईयर की है 2019 18?
उन्नीस 19 एंडिंग में।
अच्छा एंडिंग में।
हाँ जी।
बात शुरू हुई तभी इसने माँ-बाप से बात करना शुरू कर दी।
हाँ, हाँ। उसके बाद कहीं भी मैं जाती थी, कहीं भी किसी काम के रिलेटेड जाती थी तो मुझे मम्मा के साथ होती थी तो पहले बोलते थे कि मम्मा से बात करवा, कहाँ पे है, क्यों है? उसके बाद मतलब बोलते थे कि मुझे शादी करनी है, तो अ, मतलब फिर उसके बाद अपने फ्रेंड्स फ्रेंड्स के मतलब नंबरों से भी कॉल करते थे, जहाँ-जहाँ मतलब ड्यूटी पे जाते थे वहाँ के एसटीडी नंबरों से भी कॉल करते थे कि मुझे मतलब मैंने बड़े बार बोला कि अगर आप मेरे से शादी करनी होगी तो तो ही मेरी लाइफ में आना और मतलब शादी का झूठा मतलब झूठ बोल के मतलब मेरे साथ लिविंग रिलेशनशिप में रह के और मेरी लाइफ स्पॉइल कर रहा था।
हम्म हम्म। हम्म। कितने साल ये चला? 2019 से अब तक?
हाँ, 4 साल।
अच्छा।
और जुलाई में जुलाई में इन ये बैंगलोर सर्विस प्लेस पे थे और इन्होंने मुझे बोला कि मतलब मैं छुट्टी आ रहा हूँ, तुम मुझे लेने आ। मैं दिल्ली इनको लेने गई 2 तारीख को। उसके बाद अ, उसके हाँ, दिल्ली इनको लेने गई 2 तारीख को मॉर्निंग में दिल्ली पहुँचे और फर्स्ट को मैं यहाँ से मतलब दिल्ली गई और मतलब दोपहर को इन्होंने शॉपिंग शॉपिंग करनी थी तो फिर हम 3 को घर वापस आ गए।
दिल्ली गई आप लेने?
मैं अपने घर आ गई, अपने घर चले गए। उसके बाद 4 को इनके फ्रेंड की शादी थी।
हम्म हम्म।
उसके बाद ये आते गए जाते गए तो इन्होंने मतलब 21 को बीस को भी ये मेरे घर आए और 21 को मेरे घर से गए और मुझे लग रहा है 22 या 23 के बीच इन्होंने एंगेजमेंट कर ली, 3 दिन के लिए मुझे घर भेज दिया। उसके बाद 25 को भी मेरे से मिले और 25 को इन्होंने रेस्टोरेंट में मेरे साथ एक गंदी सी वीडियो बनाई जो इनके पास ही थी बट इन्होंने मुझे फॉरवर्ड की, उधर से मैंने किसी और को सेंड करके उसको सेव कर लिया। उसके बाद ये एंगेजमेंट कर चुके थे किसी और के साथ। उसके बाद ट्वेंटी एट को भी मेरे साथ घूमने गए।
मतलब जब वीडियो बनाई तो ये आपको पता था ये वीडियो बना रहा है?
हाँ, बट इन्होंने मेरी ज़बरदस्ती वीडियो बनाई थी।
आपने मना किया?
हाँ, उस वीडियो में भी उस वीडियो में भी मैंने बोला कि मेरी वीडियो मत बनाओ।
अच्छा।
इन्होंने ज़बरदस्ती वीडियो बनाई और उसके बाद थर्टी को मतलब ज़बरदस्ती मेरे घर पे आए। काफ़ी बार मेरा फ़ोन गिराने की कोशिश की, गुम करने की कोशिश की, बावे वाली माता के उधर भी इन्होंने मेरे मेरे फ़ोन को फेंका, काफ़ी बार चुराने की कोशिश की बट इनके हाथ मेरा फ़ोन नहीं लगा। उसके बाद थर्टी को भी आए मेरे घर पे दो बजे और मेरे घर पे रहे और उसके बाद मतलब थर्टी वन को ये बैंगलोर सर्विस प्लेस पे चले गए थे।
हम्म।
और उसके बाद मुझे पता चला आठ को मैं इनके घर पे गई एंगेजमेंट की बात करने के लिए तो वहाँ से मुझे पता चला ये किसी और लड़की के साथ अंगेज्ड हो गए हैं। तो फिर इस लड़के ने रात को बारह बजे
वो ये ये भी इन्होंने वो लड़की भी वहीं से खोजी थी, यहाँ से आपको खोजा इन्होंने।
नहीं वो फैमिली हाँ।
फैमिली ने कहा। तो जब आप बात करते थे तो आप भी उसकी फैमिली से बात करते थे?
हाँ कुछ मतलब हाँ मतलब बोथ साइड दोनों फैमिलीज़ को पता था।
हम्म हम्म। तो अब एंगेजमेंट की इसके बीच में आपको कभी शक नहीं हुआ कि ये कुछ गड़बड़ी कर रहे हैं?
नहीं। क्योंकि इन्होंने मुझे कभी शो ऑफ़ ही नहीं करने दिया कि ऐसा कुछ है।
हम्म।
मतलब मुझे मुझे तो एंगेजमेंट करने के बाद भी वैसे ही रख रहे थे।
कभी बीच में किसी लड़की का फ़ोन आया कि ये कि तुम पीछे हट जाओ
नहीं। जब ये मेरे घर आते थे वैसे फ़ोन स्विच ऑफ़ करते थे मैं मैंने सोचा इनको हैबिट नहीं है आर्मी पर्सन है। आर्मी पर्सन को कहाँ इतना टाइम मिलता है कि फ़ोन हाँ।
घर आके भी स्विच ऑफ़ करते थे? अच्छा। नाम बता सकते हैं इनका क्या नाम है?
रोहित शर्मा।
अच्छा। ये कहाँ के रहने वाले हैं?
जज यहाँ पे दनसाल काप होते।
धनसाल के रहने वाले हैं।
हाँ काप होते।
अच्छा।
हाँ।
वहाँ साल में कितनी बार आते थे?
मतलब साल में मतलब एक साल में मतलब फोर मंथ के बाद आते थे।
चार चार महीने।
जैसे जनवरी में गए थे और जुलाई में आए थे।
जब भी आते थे तो आप सभी मिलते थे।
हाँ अभी इन्होंने नवंबर ट्वेंटी फाइव को आना था।
हम्म। अच्छा उसके बाद एंगेजमेंट हो गई।
हाँ।
आपको पता चल गया एंगेजमेंट हो रही है तो फिर आपने क्या किया?
हाँ। फिर मतलब मैं इनकी फैमिली से मिलने गई। मैंने इनकी फैमिली से रिक्वेस्ट की कि मतलब आपके बेटे ने एवं फ़ोटोज़ वगैरह सब कुछ दिखाया। तो फिर उसके बाद इन्होंने मेरी फैमिली के साथ मीटिंग की। तो काफ़ी सरपंच पंच वगैरह लाए और उन्होंने बोला कि हम शादी करवा देंगे।
हम्म
तो उसके बाद मतलब ओरल में कुछ भी मतलब ओरल में लिख के दिया, रिटर्न में कुछ भी नहीं लिख के दिया पुलिस स्टेशन से। तो दूसरी बार मैंने एफआईआर लगाई तो फिर इनकी फैमिली ने मेरे से कॉम्प्रोमाइज़
एफआईआर लगाई कि आप गए कंप्लेन लेकर?
एफआईआर लगाई थी बट इन्होंने मतलब जो मतलब कंप्लेन कॉपी होती है ना हाँ तो इन्होंने वो कंप्लेन मेरे से वापस ले ली थी।
आपने कंप्लेन दी हाँ। किन्होंने?
मतलब इनकी फैमिली ने।
अच्छा इन्होंने कहा कि हम शादी करवा दें कंप्लेन वापस ले।
हाँ।
वहाँ पे कुछ लिखित में इन्होंने
नहीं ओरल में बोला था सिर्फ़।
अच्छा ये कितने देर पहले की बात है?
ट्वेंटी अगस्त।
बीस अगस्त इसी साल।
हाँ जी। हाँ।
अच्छा उसके बाद?
उसके बाद फिर फिर मुझे अजीब लगने लगा। मैं इनके घर पे गई कॉम्प्रोमाइज़ मतलब हमने बोला हमारा कॉम्प्रोमाइज़ हुआ, हम इनके घर जा सकते हैं। जब मैं इनके घर पे गई तो इनके भाई ने वहाँ पे पुलिस बुला ली।
हम्म हम्म।
बात करने के लिए गई थी और पुलिस बुला ली। पुलिस वालों ने यही चीज़ बोली कि ये तो आपके घर पे आएगी क्योंकि आपने इन, इन मतलब लाइफ स्पॉइल की है इसकी जो ये तो आएगी आपके घर पे।
कौन से इलाके की पुलिस आ गई?
जज्जल कोटली।
अच्छा वहीं की यहाँ जानीपुर वाली तो नहीं गई?
हाँ जी। नहीं जज्जल कोटली की।
अच्छा।
इनकी फैमिली ने बुलाई थी लड़के वालों की फैमिली ने बुलाई पीछे से और उन्होंने मेरी बात सुनी और उन, उन्होंने मुझे बोला आप जानीपुर में जाके कंप्लेन करो। फिर मैंने कंप्लेन की फिर इनकी फैमिली दूसरे दिन फिर आ गई मॉर्निंग में और इन्होंने मुझे मतलब नोटरी का जो होता है ना, नोटरी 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 से लिखवा के दिया कि हम तेरे से शादी करवाएँगे इसकी, लड़के को आने दो, लड़का मार्च में आएगा और शादी करवा देंगे। उसके बाद अ, मतलब एसएचओ सर के सामने बोला तो मतलब हाँ।
अच्छा ये भी नोटरी टेस्टेड था एफिडेविट।
हाँ।
इस पे सिग्नेचर किस किस के हुए?
अ, मतलब मेरी फैमिली की तरफ से मे, मेरे और मेरी मम्मा के और मेरे एक भाई हैं उनके, तो इनकी फैमिली की तरफ से इनके भाई के, इनकी मम्मी के और पापा के।
हम्म हम्म। अच्छा उसके बाद?
उसके बाद उसके बाद इन्होंने मुझे कॉल की, मतलब मैंने इनको कॉल की कि आ, हम फिर भी हमारा कॉम्प्रोमाइज़ हुआ था, शादी की बात चल रही थी। मैंने सोचा शादी हो जानी है, मार्च में वो लड़का घर पे आएगा। तो जब मतलब मैंने बात की कि तो इनके भाई ने मेरे साथ बदतमीज़ी की और मेरे सरपंच के सामने मुझे गंदी गंदी लैंग्वेज से गालियाँ दी मम्मा को, भाई को, फैमिलीज़ को, जो मुझे बर्दाश्त नहीं हुई।
हम्म हम्म।
फिर मैंने फिर इनके खिलाफ कंप्लेन करने की कोशिश की। फिर सर ने मुझे बोला one five one fifty six का वो अ, मतलब Court पे हाँ सेक्शन आईपीसी लगा के लाओ, मतलब एसएचओ सर ने,
सेक्शन। कौन से सर ने बोला? कौन सा एसएचओ कौन से पुलिस स्टेशन का?
जानीपुर के, वो पहले कोई और थे।
अच्छा।
तो फिर मतलब मैं वहाँ से लिखवा के लाई।
फिर आप कोर्ट में गए।
हाँ, कोर्ट में गई।
कोर्ट से आपने लिखवा कर लाई।
हाँ हाँ।
कोर्ट ने कहा कि एफआईआर लॉन्च कर दो। फिर आगे थानेदार साहब ने क्या किया?
हाँ। फ़र्स्ट टाइम जब मैं गई तो सर ने मुझे बोला इनकी फैमिलीज़ को बुलाते हैं।
हम्म।
तो इनकी फैमिलीज़ को बुलाया, दूसरे दिन सर की तबीयत ख़राब हो गई। तो उसके बाद मतलब उसके बाद मतलब इनकी फैमिली को बुलाया, फिर नहीं आई इनकी फैमिली। तीसरे दिन भी बुलाया, इनकी फैमिली नहीं आई। मतलब मुझे उन्होंने बोला, इनके भाई ने मुझे बोला अनाया एक दिन का हमें टाइम दे दे, कोई बात नहीं। मैंने बोला ठीक है, मैं दे देती हूँ, अपनी तरफ से भी दे देती हूँ एक दिन का टाइम। अब जहाँ इतने दिन हो गए, एक दिन से क्या हो जाएगा, मैं भी दे देती हूँ एक दिन का टाइम। मैंने दे दिया एक दिन का टाइम। फिर वो नहीं आए, फिर वो रोज़ मतलब बेवकूफ़ बनाने वाले, मतलब जो भी उनके माइंड में था, डिज़ाइन जो भी उन्होंने सोचा था वो करे जा रहे थे। उसके बाद मतलब फिर मैंने मतलब फिर मैंने सर को बोला कि आज एफआईआर लगा दो। तो फिर काफ़ी दिन के बाद आज लगी है।
आज बोला आपने एफआईआर लगा दो कि पहले बोला जा आपको थानेदार ने घुमाया तो नहीं कि नहीं अभी नहीं लगा रहे हैं या कुछ ऐसा?
दो तीन दिन से मैं बोल रही हूँ कि मुझे एफआईआर की कॉपी दो। पूरा पूरा दिन हम सुबह से लेकर शाम तक बैठे रहते हैं, बट वो कभी लाइट बंद हो जाती है, बोलते हैं कभी कुछ।
अच्छा थाने में लाइटें भी बंद हो रही हैं और आपको बिठा के रखा पूरे पूरे दिन?
हाँ।
पूरा पूरा दिन आप थाने में बैठे रहे?
हाँ, मतलब सुबह दस बजे आते हैं और शाम को सात बजे जाते, मतलब सात बजे जाते हैं। मेरी मम्मा मतलब एक मैं फार्मर फैमिली से हूँ, तो क्योंकि मेरे मेरे पापा मढ़ में जहाँ भी रहते हैं, तो वहाँ पे एक्चुअल में मेरे मम्मा गाँव वगैरह का काम करना होता है इस टाइम, मतलब कनक वगैरह चावल मतलब जो भी है वो लगी हुई है, वो सारी फसल हमारी ख़राब हो रही है।
मतलब आपको पूरा पूरा दिन आपकी माताजी और आप पुलिस स्टेशन जानीपुर में बैठे रहते थे।
हाँ।
इनकी पूरे दिन में कितनी बार लाइट जाती थी?
फिर वो वो बताया था उन्होंने कि लाइट बंद हुई है।
नहीं मतलब आप देखते भी होंगे ना कि लाइट जा भी रही है कि वैसे ही आपको बोल रहे हैं कि लाइट गई है?
सर वो तो मैंने देखी नहीं।
हम्म हम्म। अच्छा बीच में कोई थानेदार साहब बीमार तो नहीं हो गए?
नहीं।
नहीं, बीमार नहीं हुए थे? मतलब थानेदार एसएचओ साहब बीमार हो गए थे?
हाँ हाँ। मतलब जिस दिन सेकंड डेज़ उनको मतलब शायद मुझे लग रहा है मतलब वो
नहीं, ऐसा आपको लगा कि पुलिस एसएचओ एसएचओ साहब या पुलिस स्टेशन वाले आपकी कंप्लेन नहीं लिखना चाहते हैं?
हाँ सर सर को एक्चुअल में सर कल मैंने एक मतलब जो मैंने जितने भी मुझे डॉक्यूमेंट लाने के लिए बोला था मैंने सारे डॉक्यूमेंट लाए थे। कल मैंने डॉक्यूमेंट दिए थे और वहाँ से कल ही डॉक्यूमेंट गुम हो गया। उनकी फैमिली आई थी लड़कों लड़के वालों की फैमिली आई थी उसके बाद वो डॉक्यूमेंट नहीं मिला जो जज ने स्टैंप मार के दी थी और उन्होंने साइन भी किए थे।
अच्छा वो डॉक्यूमेंट पुलिस स्टेशन से गायब हो गया उनकी फैमिली आने के बाद?
हाँ। हाँ।
उसके बाद इन्होंने कहा कि वो डॉक्यूमेंट गायब हो गया तो अब एफआईआर नहीं हम लिख सकते।
हाँ उससे पहले उससे पहले इन्होंने मुझे बोला कि हाँ आप दूसरे वाले दूसरी वाली मतलब जो एडवोकेट ने लिख के दी थी ना वहाँ पे मतलब जज साहब को दी थी। तो फिर उन्होंने बोला आप वहाँ से ही लिखवा के लाओ।
हम्म।
उसके बाद उन्होंने ड्रामा करना स्टार्ट कर दिया और मुझे बोलने लगे हमें स्टैंप वाली चाहिए और स्टैंप चाहिए और जज के साइन चाहिए। उसके बाद मतलब इन जब मैंने वो ला के दी तो उन्होंने वो वाली ही गुम कर दी। अब मेरे से दूसरी दूसरी वाले डॉक्यूमेंट्स लिए थे तो मतलब वो करने के लिए।
मतलब ऐसा लग रहा है, आपकी बातों से भी लग रहा है कि पुलिस वाले आपकी कंप्लेन लिखना नहीं चाहते थे, एफआईआर लॉन्च ही नहीं करना चाहते थे। ऐसे कुछ और बातें ऐसा लगा कि पुलिस वाले जो हैं वो आपको गुमराह करने की या फिर कोई उनकी भावना, वो भी कोई हवस के भेड़िए जैसे लग रहे हो?
नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है।
होता ना कई बार जाते हैं तो कोई कहता है मज़े लेने वाले भी बीच में आते हैं, ऐसा तो नहीं कोई वहाँ पर?
नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है।
जैसे आपने हमें बताया कि कुछ वीडियोस या फोटोज़ उस लड़के ने जो आपका शोषण करता था, Army का जवान, उसने वीडियोस वगैरह बनाए थे, तो पुलिस वाले मांग रहे थे आपसे वीडियो?
हाँ सर वो सर ने बोला था कि आप पेन ड्राइव में डाटा वगैरह मुझे दे देना।
कौन से सर ने बोला था?
मतलब पुलिस स्टेशन में ही जो
पुलिस एसएचओ ने बोला था कि उनके नीचे कोई बंदा था?
उनके नीचे वाले सर ने।
कौन सी पोस्ट में है पता है आपको?
नहीं पोस्ट का नहीं पता।
अच्छा, क्या बोले, पेन ड्राइव में डाल के दे दो।
हाँ।
अभी एफआईआर कैसे लॉन्च हुई? किस किसी की आपको अप्रोच करना पड़ा किसी के पास या कैसे एफआईआर पुलिस वालों ने अब लॉन्च की है?
मतलब मैंने सर को बोला कि सर मुझे एफ I की कॉपी चाहिए। मैं दोपहर से बोल रही थी दोपहर से ही बोल रही थी कि सर मुझे एफ I की कॉपी चाहिए। तो मतलब सर सर के सर ने बोला कि पापा मेरे बीमार हैं मैं वहाँ पे हूँ तो फिर मुझे मैं वहाँ से आ गई।
एसएचओ साहब ने कहा कि पापा बीमार हैं।
हाँ सर बाहर थे।
अच्छा, फिर?
तो मैं काफ़ी मैं मैं कल से वेट कर रही थी आज भी मैंने वेट किया। तो फिर मतलब मैं सुबह दस बजे से बैठी हूँ कल भी मैं मतलब मतलब पूरा सुबह जाती हूँ आठ बजे और मतलब शाम को वापस आती हूँ। और काफ़ी बीस अगस्त से ऐसा हो रहा है मैं पुलिस स्टेशन के चक्कर मार रही हूँ।
तो अभी आप एडवोकेट साहब के पास आए, फिर उन्होंने पुलिस वालों को फ़ोन किया?
हाँ जी। हाँ जी।
अच्छा फिर उसके बाद?
सर ने सर को बोला कि अ, मतलब एफ- मतलब एफ आई आर की कॉपी दो बस।
मतलब जब यहाँ से एडवोकेट आपके एडवोकेट ने कॉल किया उसके बाद पुलिस वालों ने आपको एफआईआर की कॉपी दी या कंप्लेन भी फ़ाइल की?
मतलब कॉपी दी मुझे एफ आई आर की।
एफआईआर उन्होंने पहले लॉन्च कर रखी थी। कितने दिन पहले लॉन्च की?
वो मुझे नहीं पता है। अभी बना रहे थे शायद।
कॉपी मिली आज आपको?
हाँ जी।
वो दिखा सकते हैं आप? ये अच्छा ये एफआईआर की कॉपी है। ये अभी आपको मिली है।
जी।
एक बार दिखा सकते हैं हमें एफआईआर कॉपी? सात तारीख को कोर्ट ने आदेश दिए।
जी।
इक्कीस तारीख को, आज इक्कीस तारीख है?
जी।
इक्कीस तारीख को ये लोग एफआईआर लॉन्च कर रहे हैं, वो भी एडवोकेट के कहने। इतने दिन आप बीच में हरास होते रहे।
हाँ।
आपको इसमें कोई पुलिस की गलती नहीं दिखती।
हाँ दिखती है।
अभी आप क्या चाहते हैं इस मैटर में?
मैं मैं मतलब जस्टिस मांग रही हूँ।
इंसाफ चाहती हैं आप।
हाँ जी।
लड़का सलाखों के पीछे होना चाहिए।
मतलब जैसे उसने मेरी लाइफ ख़राब की है, उसने मुझे ये चीज़ बोली थी कि मतलब मैं तुमसे शादी करूँगा, या तो वो उसको मेरे से शादी ही करनी पड़ेगी या तो उसको जो भी कानून मतलब सज़ा देगा उसको वो मतलब वो मुझे मुझे भी वो मंजूर होगी।
जब वो लिखित में एफिडेविट पर मुकर सकते हैं, अभी भी आपको ये लगता है कि वो मानेगा शादी के लिए? वो आपको बाईपास बाईपास करने की कोशिश नहीं करेगा, दो चार महीने फिर आपको थोड़ा सा उलझाएगा ताकि आपकी कंप्लेन जो की है वो थोड़ी सी वो बच जाए, उसकी नौकरी ना जाए और बाद में फिर आपको इसी तरह गुमराह करेगा और फिर आपको बिना बताए कहीं शादी कर लेगा तो?
सर क्योंकि लड़के ने सर मैं यही चाहती हूँ कि अगर मतलब एक तो उसने मेरी लाइफ ख़राब की है, अब सबको पता है, मेरे सरपंच पंचों को सबको पता है, मेरे सारे गेस्टों को पता है, सारे मुझे बोलते हैं अब कहाँ गया वो, मतलब उसने तेरी लाइफ स्पॉइल की है, चार साल बहुत ज़्यादा होते हैं, मैं मेरी शादी मेरे से कौन शादी करेगा अगर वो मेरे से शादी नहीं करेगा, उसने मेरी लाइफ स्पॉइल की है, अगर वो मेरे से शादी करेगा तो वेल एंड गुड, नहीं तो उसको जो भी सज़ा होगी वो मिलनी चाहिए।
हम्म। एक और बात मैं जानना चाहता हूँ, जैसे आप ये शादी डॉट कॉम में गए, इस तरह की साइट्स पर बच्चियों को जाना चाहिए या नहीं?
हाँ जी। जी।
सर वो तो मैंने ऐसे ही आईडी वगैरह बनाई थी।
नहीं, मैं ये पूछ रहा हूँ कि कई सारी लड़कियाँ गुमराह हो जाती हैं, उनको लगता है कि हमें हमारा लाइफ लाइफ पार्टनर यहाँ मिलेगा, तो वहाँ मिलेगा कि वहाँ पर धोखे चल रहे हैं?
नहीं जाना चाहिए। वहाँ पे चीट ही चल रहे हैं।
हम्म हम्म। चलिए, शुक्रिया शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए।
Thank you.
इस मामले के ऊपर हम आपको बताएं कि जो आरोप ये लगा रहे हैं कि पुलिस, जो जानीपुर पुलिस स्टेशन में ये गए थे, वहाँ के पुलिस के अधिकारियों ने इन्हें कितने दिन, सात तारीख को Court की तरफ से Direction हुई और सात तारीख से अब इक्कीस तारीख आज हो रही है, तो इतने दिन तक बीच में हरास करते रहे। और अगर ये एडवोकेट के पास ना आती, अगर ये यहाँ से एडवोकेट साहब कॉल ना करते, तो हो सकता था कि थानेदार कंप्लेन, वो पुलिस स्टेशन वाले कंप्लेन ले लेते। जानीपुर का ये पहला मामला नहीं है, इससे पहले भी जानीपुर का सेम मामला, वहाँ पर भी Army का जवान था और वहाँ के भी थानेदार ऐसा ही कर रहे थे। और उस समय आरोप थानेदार साहब पर यह भी लगा था कि उन्होंने पैसे लेकर वो ये सब कर रहे हैं। उस समय एक लड़की भी थी जो वहां पर एक महिला अधिकारी होगी, वो जो लड़की कंप्लेन लेकर गई थी वो ही उसे दाड़े मार रही थी, डरा रही थी, धमका रही थी, ताकि वो लड़की डर जाए और अपनी कंप्लेंट वापस कर ले, क्योंकि औरतों में होता है दूसरी औरत को किस तरह से कंट्रोल करना है। इस मैटर में वैसा तो नहीं है, लेकिन इस मैटर में दो चीज़ें दिखती हैं। एक तो कंप्लेन लिखना नहीं चाहते थे, पूरा पूरा दिन इनको बिठा कर रखते थे, और दूसरा थानेदार साहब ये कहते हैं कि मैं बीमार हो गया हूँ, कभी कुछ कह रहे हैं, कभी ये कह रहे हैं लाइट नहीं है। और बीच में जो इनकी वीडियोस, उस शख्स जो Army का जवान है, उन्होंने जो वीडियोस इनकी अश्लील वीडियो बनवाई बनाई, वो पुलिस के अधिकारी ये कहते हैं आप हमें पेन ड्राइव में डाल के दे दें, पेन ड्राइव में ये करेंगे क्या? हमको तो ये समझ नहीं आ रहा कि ये पुलिस किस तरह से कार्य कर रही है। इस मामले में जब हमने थानेदार साहब को पूछा तो वो कहते हैं ऐसा कुछ नहीं है, हमारे पास जैसे ही कंप्लेन आई हमने वैसे ही कार्रवाई की है, लेकिन सात तारीख से उन्होंने कहा कि इनके रेजिडेंस को कोई एड्रेस मिल नहीं रहा था, इसलिए हम कुछ कर नहीं रहे थे, कुछ कर नहीं पाए, इतने दिन तक हैरास करते रहे। लेकिन 376 का जब कोई मामला आता है तो पुलिस को ज़ीरो एफआईआर ही दर्ज करनी पड़े, वो करनी ही पड़ती है। लेकिन जब नहीं करते हैं तो फिर बहानेबाजी, हम ये नहीं है, हमें वो नहीं है। और अभी भी इनको रात को लगभग नौ, साढ़े नौ बजे, दस बजे कह रहे हैं कि आप मेडिकल अपनी जांच करवाएं। अभी एक लड़की को ये कह रहे हैं रात को। <clears throat> इस मैटर के ऊपर हमें लगता है कि जिन पुलिस के अधिकारियों ने इनको इतना हैरास किया उनके ऊपर भी कार्रवाई होनी चाहिए, और वो शख्स जो इनकी जिंदगी के साथ खिलवाड़ कर रहा था शादी का झांसा देकर, और वो भी Army का जवान, इसके ऊपर तो ज़्यादा ही कार्रवाई होनी चाहिए। अगर इन लोगों के ऊपर कार्रवाई नहीं हुई तो फिर ये लोग ना जाने क्या उत्पात समाज में मचाएंगे, क्योंकि जॉब मिल गई है, यूनिफॉर्म मिल गई है, और कई बार ऐसी बातें आती हैं कि यूनिफॉर्म मिलने के बाद ये लोग अपनी पावर का दुरुपयोग करते हैं, क्योंकि लड़कियां चाहती हैं कि उनका जो हस्बैंड है वो नौकरी कर रहा हो, अच्छी सैलरी हो, तो ये उस बात का फायदा लेकर शोषण करते हैं लड़कियों का। इस खबर के ऊपर आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर रखें और देखते रहें Dainik State Samachar। मुझे और मेरे सहयोगी राजीव गुप्ता को दें इजाजत। नमस्कार।